राधे राधे आवरीवन आप सभी कापके अपने चैनल पर बहुत बहुत स्वागते आज मैं आपके साथ शेर कर रहे हूँ अनन्त चतुरदशी की बहुत ही सरल पूजाविदी तो चलिए हमारे वीडियो को शुरू करते हैं इस वीडियो की माध्यम से मैं आपके मन के सारे जितने भी डाउट होंगे वो किलियर कर दूँगे जैसे की अनन्त डोरा कब पहना जाता है पुरोष और महिला को किस हाथ में पहनना चाहिए और इसको कब उतारा जाता है तो सबसे पहले तो आप पूजा विधी देख लीजे जिस जंगर पर आपको आप गीहूं का इस्तमार भी कर सकते हैं तो जहां पूजा करना है वह चौक पूर लिजे पटा बिछा लिजे उसके उपर पीला वस्त बिछा लिजे और भगवान विष्णू और मता लक्ष्मी की जो प्रतिमा हो आप पास फोटो हो उसको हम स्थापित कर लेंगे ये जो पूजा होती है इसमें आप हो सके तो तुलसी मता की पूजा भी जरूर कीजेगा और हो सके तो तिल का जो काला तिल होता है उसका इस्तमाल भी कीजेगा क्योंकि दोनों तिल होते हैं वो बहुत ही महत्पूर्ण होते हैं पूजा के लिए और आपको ऐसी कोई फोटो लेना नहीं तो सिंपिल छोटा सा एक लोटा भरकर रख लें उसमें तो हटिल दाल दें और थोड़ से पुष्प डाल दें अलग से हम यहां पर एक प्लेट रखकर छोटा सा एक गमला रख रहे हैं तुलसी मता के लिए और यहां पर हम साथ में ही अपने पटे में ही पूझा कर लेंगे तुलसी मता थोड़ी छोटी है इसमें तो मैं पटे पर ही रख रही हूं अगर आप पास बड़ी हो तो अब अलग से वहां जाकर भी पूझा कर सकते हैं तो अब सबसे पहले हम थोड़ी धूब चला लेंगे थोड़ी पवित्र कर लेंगे वातावरण को इत्र का इस्तमाल भी जरूर कीजेगा भगवान को इत्र की सिवा बहुत पसंद होती है तो यह जो पूझा होती है यह होती है भाद प्रदमास के शुक्ल पक्ष के चतुर तो इस दिन आपको अनन्त भगवान की पूझा करना यानि हमारे भगवान विष्णु की पूझा करना है इस पूझा का जो फल होता है वो बहुत विशेस होता है इस दिन जो भी जा तक इस तरी या पुरुष अनन्त भगवान की यानि कि हमारे विश्णु भगवान का पग को भी हम पूझ लेंगे हमारे भगवाने वेशनु माता लक्षमी और जो ब्रहमा जीवाने हुए है उसमें फोटो में उनको भी हम पूझ लेंगे इसके बाद आपको सभी जंगहे पर भगवान को फुल पुश्प अर्पित करना है और जितने भी आपके पास मौसमी फल हो वो अर्पित कर दिजे कुछ मीठा पुश्राद भी अर्पित कीजे चाबल की जंगह है पर हम यहां तिल अर्पित करेंगे ध्यान रखी का चाबल का इस्तमाल आपको नहीं करना है उस दिन इसके बाद आपको एक चीज और मैं बता दूँ अगर आप संतान सप्तमी की चोड़ी पहने हुए हैं तो आप इस दिन उसको उतार कर धोकर साफ गंगा जल के पाने से धोकर साफ करकर पोच कर आप इसको फिर से अपनी जंगह जहां रखना चाहते हैं वहां लाल कपड़े में रख सकते हैं और इसी दिन गनेश जी का विसरजन भी किया जाता है दस दिन के बाद जब गनेश विसरजन होता है वह अनंच तरदशी के दिन ही किया जाता है इसके बाद आपको भगवान गनेश पर दूबा और पुश्प अरपित कर देना है माता लक्षमी के लिए ल जनियू का लावार पित करेंगे, अनंत की पूजा करने का क्या फल होता है? वो भी मैं आपके बता देती हूं, अनंत दोरा का जो फल होता है? वो विशेश माना गया है, जो भी जातक इसको धारण करता है, बहुत सारे जो जातक हैं, वो 14 वर्स तक धारण करते हैं, पसके बह फिर अगले दिन किसी भी जल सरोवर में पवित्री जल सरोवर में आप उसको विसरजित कर सकते हैं इसके बाद देखे यहाँ पर हम अपने जो शंक है उसका पूजन कर लेंगे विश्ण भगवान की पूजा में शंक का पूजन जरूर कीजेगा जनियू कलावा जैसे मैंने टीक कर उसको धांड कर सकते हैं पूजा के बाद पूरुष जो हैं वो अपने राइट हैंड में दाहीने हाथ में बांदे हैं और जो महिलाएं हैं उसको लेफ्ट हांद में बाएं हाथ पर बांद सकते हैं या पर अपनी बाजू में भी बांद सकते हैं इस तरीके से आपक को आरती कर लेना है तो मैं यहां घीकी बात जला कर आरती कर रही हूं आप चाहिए तो कपूर की आरती भी कर सकते हैं और चोटा सा हवन भी कर सकते हैं जैसे आप पास समय है नहीं है तो आपने विश्ण फगवान के 108 नाम जरूर बोलें वह आपको आसाने से कहीं पर भी मिल जाएगा किसी भी गूगल पर सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा अब देखिए हमने अनंत का जो डोरा है वो रख दिया है उसको टीक देंगी आपके पास यह था संभव जितनी भी सामर्थ है उससा आप से दक्षण निकाल दीजे पूजन के बाद यह दक्षण आप क पूरी समस्त परवार को आरती देंगे और हम अब प्रातना करेंगे हां जोड़कर कि है भगवान जी अगर हम से कोई भी भूलो गई हो पूजन में तो माफ कीजिगा और हमारे ब्रत इसको स्वीकार कीजिगा आखरी में एक तुलसी पत्र भगवान को जरूर अर्पित पूरी पूजा का हमने आश्मन करी दिया है अब हां जोगर प्रातना करेंगे हमारे जो पूजा असको सफल बनाए आज का ये वीडियो में यहीं सब्सक्राइब करती हूँ कहां से आप यह मेरा वीडियो देख रहे हैं मुझे जरूर बताये का आप सभी का बहुत बहुत